सब्सक्राइब करें मेरे इस यूट्यूब चैनल को और दबाएं बेल आइकन, जिससे आप पाएंगे और महत्वपूर्ण एवं रोचक जानकारियाँ और मेरे सारे नए वीडियोस।
नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं एवं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों, आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूंगा और इसी के अंतर्गत आपके सारे प्रश्नों का उत्तर भी रहने वाला रहेगा। तो यहाँ पर जो सबसे पहली बात आपने कही है कि बिजनेस में जाने का मन है, क्या उसमें योग है? तो बिज़नेस के लिए सबसे पहले तो लिटिल फिंगर को देखना चाहिए। ये एकदम थर्ड फिंगर के फर्स्ट फोर्थ तक आ रहा है, जिसके कारण ये बहुत अच्छा पंक्चुअलिटी और मैनेजमेंट को दर्शाता है। ऐसे जातक जो भी अपने हाथ में काम लेते हैं, अपने ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट डाल उस काम को परफेक्टली डन कर देते हैं। देखा जाए तो work management, work manipulation, communication skill, marketing skill, ये सब चीज़ बहुत अच्छा देखने को मिलता है। यही रीज़न है कि विभिन्न प्रकार के व्यक्तियों से भी खूब बहुत अच्छे तरीके से डील कर पाने में आप सक्षम यहाँ पर रहेंगे। और वैसे भी देखा जाए तो लिटिल फिंगर के अलावा भी सारे फिंगर यहाँ पर शॉर्ट है पूरे पाम के कंपैरिजन में, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को यहाँ दर्शाता है। अब इसमें क्या होता है कि जिन जातकों का फिंगर शॉर्ट होता है तो ऐसे जातक सबसे पहले तो पेशेंस बिल्कुल भी नहीं हो पाता है और यही रीज़न है कि किसी के अंडर में कभी भी कंफर्टेबल वर्क कर ही नहीं पाते, ना ही किसी से दब पाते, क्योंकि शॉर्ट फिंगर एक इंडिपेंडेंट टाइप ऑफ पर्सनैलिटी व नेचर को दर्शाता है। यही रीज़न है कि ओपन माइंडेड पर्सनैलिटी होना, अपने खुद के थॉट्स के ऊपर ज़्यादा एक्शन लेना, इसके अलावा lots of dream desire ambition होना, जो कि एक प्रकार से जॉब में नहीं हो पाता है। यही रीज़न है कि इंडिपेंडेंट वर्क करना या फिर जॉब में भी हाई पोस्ट अथॉरिटी के लिए काम करना, जिसमें आपके हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा हो, तब जाकर के आपको प्रॉपर सेटिस्फेक्शन मिलेगा। जिस भी बात से आप इंस्पायर्ड मोटिवेटेड हो जाएंगे कुछ समय के अंतराल में, वो काम डेफिनेटली आप करने वाले रहेंगे। और अपने थॉट्स को बहुत जल्दी इंप्लीमेंट कर देना, उसके ऊपर एक्शन लेने लगना, ये भी आपके बेसिक नेचर में रहेगा। देखा जाए थर्ड और फर्स्ट फिंगर की लेंथ में, तो थर्ड फिंगर की लेंथ स्ट्रांगली रिकमेंड हो रही है, जो एक रिस्क टेकिंग नेचर को दर्शाता है। तो लाइफ में रिस्क लेकर के बहुत ज़्यादा आगे बढ़ने वाले होते हैं। क्रिएटिविटी व आर्टिस्टिक क्वालिटी भी अच्छा देखने को मिलता है। यही रीज़न है कि जो भी आपके अंदर कलात्मक गतिविधि है या जिस भी कार्य में आपको मन लगता है, पैशन हॉबी हो, उसको ज़रूर फॉलो करके चलें, क्योंकि उसी के द्वारा name, respect, success, power, authority, money, ये छहों चीज़ मिलने वाला रहेगा, क्योंकि सूर्य जो है वो कारक होता है सफलता का, नेम, रिस्पेक्ट का। इसके अलावा देखा जाए तो फर्स्ट फिंगर की लेंथ जो है शॉर्ट है, जिसके कारण आप बहुत ज़्यादा ही down to earth, zero ego attitude personality के यहाँ पर डिनोट हो रहे हैं। जहाँ तक देखा जाए तो जब फर्स्ट फिंगर की लेंथ शॉर्ट होती है तो फैमिली के रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइसेस करना पड़ता है, फैमिली से इतना ज़्यादा सुख नहीं देखने को मिलता है। यहाँ देखा जाए तो फिंगर के ऊपर आपकी सीधी खड़ी रेखा मौजूद है, जो फ्रेंडली नेचर, मिलनसार स्वभाव को दर्शाता है। एक दो जगह हल्की सी आड़ी रेखा भी दिखी है, जैसे यहाँ पे।
बाकी ओवरऑल देखा जाए तो सीधी खड़ी रेखाओं की संख्या ज़्यादा, जिसके कारण फ्रेंडली नेचर अप्रोच रहेगा। हर रिलेशन को प्रॉपरली मेंटेन कर पाने में सक्षम रहेंगे और फिंगर के जो नोट्स हैं वो भी यहाँ पर डेवलप ठीक है, लेकिन क्या है कि बीच बीच में इनकी जो रेखाएं हैं ये थोड़ा कंफ्यूजिंग माइंडसेट दे देता है, जिसके कारण डिसीजन प्रॉपरली ले नहीं पाते हैं। फेलेंजेस यहाँ डेवलप ठीक है, आपका इंटरनल मार्क्स डेवलप ठीक है, तो इस कारण से स्टेमिना व एनर्जी आपके अंदर परफेक्ट रहेगा। थंब का साइज़ देखा जाए तो सशक्त और मजबूत है, तो छोटी से छोटी पुराने से पुरानी बातों को भी याद रख पाएंगे, कोई भी चीज़ जल्दी सीख और समझ पाएंगे। सच सुन, सुनना, सच का साथ देना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और देखा जाए तो जहाँ पर थंब का जॉइंट पॉइंट है वहाँ पर मांसल अच्छा है, तो सेल्फ रिस्पेक्ट अच्छा होता है। ईगो एटीट्यूड इसको नहीं कहेंगे, और यही रीज़न है कि किसी के भी सामने जल्दी झुक नहीं पाते हैं और थोड़ा अड़ी किस्म का नेचर होता है, यानी ज़िद्दी स्वभाव ज़्यादा होता है। जिस बात पर अड़ गए तो वो चीज़ करके ही दिखाना है, पाना ही है। यहाँ देखा जाए तो यव का चिन्ह भी डेवलप्ड है। देखा जाए तो ये सिक्स्थ सेंस इंट्यूशन पावर अच्छी देता है। अगर आप मेडिटेशन पूजा पाठ रेगुलर बेसिस पे करें तो peacefulness, happiness, growth, success, achievement आपके लाइफ में अच्छा बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। और फर्स्ट फेलेंज की लेंथ स्ट्रांगली रिकमेंड हुई है, जिसके कारण ये आपको स्ट्रॉन्ग will power देने वाला रहेगा। इसलिए जो भी कुछ अपने जीवन में चाहेंगे तकरीबन वो सारी चीज़ों को हासिल कर पाने में सक्षम रहेंगे। पाम का साइज़ यहाँ पर देखा जाए तो आपकी लंबाई में स्ट्रांगली रिकमेंड हो रहा है, जिसके कारण ये lots of dream, desire, ambition को लाइफ के प्रति दर्शाता है। इंस्पिरेशन, मोटिवेशन आपके अंदर बहुत रहने वाला है। एक्शन जोन थोड़ा वीक है, it means आप सोचते बहुत ज़्यादा हैं, बहुत बड़ी थिंकिंग अप्रोच है लाइफ के प्रति, लेकिन उतना कर नहीं पाते हैं। अब यहाँ पर एक एक पर्वत कर सभी पर्वत रेखाओं के बारे में आपको अवगत कराऊं तो गुरु के क्षेत्र से प्रारंभ करें तो जुपिटर यहाँ पर आपका डेवलप कुल मिलाकर के नॉर्मल है। इस प्रकार का जुपिटर माउंट मैरिड लाइफ के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। और यहाँ पर आपके बाय लक क्रॉस का साइन भी अवेलेबल है, जो लव मैरिज को डिनोट करता है। इसीलिए आपके जीवन में जो पार्टनर आए हैं उनका सहयोग जीवन के उपरांत भी देखने को मिलेगा, क्योंकि आप देख सकते हैं कि आपके जीवन के उपरांत सहयोगी रेखा तकरीबन 23 और 24 के एज से ही स्टार्ट हुआ है। अप्रोक्सीमेटली 22 का ही एज है, लेकिन 22 एंड और 23 स्टार्टिंग का पीरियड है। उसके बाद ये रेखा तकरीबन लंबे स्तर तक चल रही है, जिसके कारण ये मैरिज होने के चांसेस को भी बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट यहाँ इंडिकेट कर रहा है। तो जुपिटर मैरिड लाइफ लाइफ के रिगार्डिंग अच्छा है कि आपका जीवन में जो भी सक्सेस ग्रोथ है वो मैरिज के बाद दुगना तिगुना होने वाला रहेगा। एक्सट्रीम लेवल का ग्रोथ मिलेगा, क्योंकि क्रॉस का साइन जब जुपिटर पे होता है तो ये व्यक्ति के भाग्य को बहुत ज़्यादा चमका देता है, जिसके अंतर्गत प्रॉपर्टी होना, प्रमोशन होना, वेल्थ प्रॉस्पेरिटी बढ़ना, मनी इंक्रीज होना और सबसे मेन समाज में पद प्रतिष्ठा मान सम्मान बढ़ना, ये सभी योग आपके हथेली में डिनोट हो रहा है। इसके अलावा यहाँ की जो आड़ी रेखा है ये दयालु स्वभाव को दर्शाती है, तो दूसरों का दुख दर्द ज़्यादा देख नहीं पाते। दयावान किस्म का नेचर है तो दूसरों की मदद आगे से रह करके आप करने वाले रहेंगे, तो बिल्कुल हेल्प करिए। साथ ही साथ कुछ ना कुछ सोशल वर्क भी करते रहिए एनजीओ के लिए या फिर धर्म के लिए, तो इससे भी आपका फेट और ज़्यादा इंप्रूव होने वाला रहेगा।
अब आपके हथेली में देखा जाए सबसे इंपॉर्टेंट तो आपके हाथ में girdle of venus की आकृति अवेलेबल है। इस girdle of venus के कारण ही सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, जिसमें पिता का भी सपोर्ट नहीं मिल रहा है, लोन भी इतना अच्छा खासा आ गया, कोई भी काम कर रहे हैं तो उसमें सेटिस्फेक्शन, स्टेबिलिटी या ग्रोथ शो ही नहीं हो रहा है, मन का कोई काम कर ही नहीं पा रहे। तो ये जो girdle of venus है ये एक प्रकार का बंधन योग बना देता है, जिसके कारण व्यक्ति अपने मन मुताबिक तो बहुत कम, लेकिन एक प्रकार से थोड़ा बहुत भी सेटिस्फेक्शन मिल जाए लाइफ में तो बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि girdle of venus एक प्रकार का पेंडिंग कर्मा को दर्शाता है, पिछले जन्म के कर्मा को दर्शाता है, जिसके कारण ये जन्म में थोड़ा बंधन योग बंध जाता है। आप अपने मन का ही अत्यधिक काम नहीं कर पाएंगे। आपके जरूर थंब से दिखा कि आप मन का ही सुनते हैं और एक प्रकार से जो ठान लेंगे वो कर लेंगे, लेकिन यहाँ जो लक के ऊपर इस प्रकार का गर्डल बना हुआ है, यह आपको कभी भी इंडिपेंडेंट वर्क या फिर एक प्रकार से अपने मन मुताबिक काम करने ही नहीं देगा। इसीलिए आप जब तक इसका remedy नहीं कर लेते तब तक आपको लाभ नहीं मिलेगा, और इसका remedy मैं आपको whatsapp पर ही सजेस्ट करूँगा। अब क्या होता है कि जब सैटर्न माउंट पर आड़ी रेखा काटती है तो ये मूड स्विंग का प्रॉब्लम देता है बहुत ज़्यादा, जिसके कारण इमोशंस फीलिंग से बहुत जल्दी फ्लक्चुएशंस और चेंजेस देखने को मिलते हैं, छोटी-छोटी बातों से भी प्रभावित हो जाते हैं, चिंतित स्वभाव ज़्यादा हो जाता है। अब इसका डायरेक्ट इफेक्ट आपके लक के ऊपर पड़ रहा है। देखिए मून लक लाइन की अवेलेबिलिटी है और ये बहुत अच्छा माइंड लाइन भी क्रॉस करके आगे तक पहुंच गई, बस जुपिटर तक पहुंच जाती डेफिनेटली बर्थ प्लेस से दूर फॉरेन में आपका सेटलमेंट हो जाता, या फिर जिस भी क्षेत्र में जाते हो उसमें हाई पोस्ट अथॉरिटी या टॉप लेवल मैनेजमेंट तक पहुंचते, क्योंकि जुपिटर टॉप लेवल को ही इंडिकेट करता है। और वैसे भी मून लक लाइन है तो ये अच्छे हाउस, बंगला, सुख सुविधा, घर गाड़ी और समृद्धि, प्रसिद्धि, भागवान होने के योगों को दर्शाता है। गज केसरी योग इसे कहा जाता है, जिसके कारण भाग्योदय अच्छा होता है, लेकिन यह भाग्य रेखा गुरु तक पहुंच ही नहीं पाया। अब ये जो गुरु शनि है ये सब डेस्टिनी है, और जब तक फेट लाइन यहाँ तक नहीं पहुँचे तो तकरीबन सारे काम आधे अधूरे रह जाते हैं अथवा हर काम में देरी बनते देखने को मिलता है। अब इसके अलावा एक और फेट लाइन जनरेट हुई, ये भी यहाँ से स्टार्ट हुई, लेकिन जस्ट सैटर्न पर आने के पहले ही प्रॉपरली बिखरना शुरू हो गई, और उसके अलावा भी मल्टीपल्स लाइन पर सैटर्न की आड़ी रेखा मौजूद है। तो इस कारण से किसी भी काम में सेटिस्फेक्शन मिल ही नहीं पाता है। तो इस कंडीशन में जब तक आप यहाँ की आड़ी रेखा को सेटल डाउन नहीं कर लेते, इसके प्रभाव को कम नहीं कर लेते, तब तक किसी भी काम में सक्सेस तकरीबन ना के बराबर ही मिलेगा और चिंताएं बेफिजूल की ज़्यादा ही रहने वाली हैं फिर। अदरवाइज़ देखा जाए तो आपके हथेली में लक अच्छा है और मून लक लाइन है, इसीलिए आपको मदर सपोर्ट अच्छा है, आफ्टर मैरिज ग्रोथ अच्छा होता है, क्योंकि मून जो है बाहरी दुनिया लोगों को डिनोट करता है, इसीलिए कोई परमानेंट पर्सन जब बाहरी दुनिया में से लाइफ में आता है तो वो एक प्रकार का लक लेकर के आता है, इसीलिए सक्सेस आफ्टर मैरिज यहाँ पर डिनोट होता है। दूसरी बात यह है कि ये मन को भी दर्शाता है, इसीलिए आप तकरीबन अपने मन का ही सारा काम करेंगे, और मन का ही करके सेटिस्फाइड भी हो पाएंगे, परंतु अभी थोड़ा जो है आपको और ज़्यादा परिश्रम करने की आवश्यकता है। जैसे ही ये योग खत्म होगा, सन माउंट के ऊपर आड़ी रेखा खत्म होगी, वैसे ही आपका लोन डेप्ट भी खत्म होना शुरू हो जाएगा और तकरीबन हो ही जाएगा ख़त्म। यहाँ पर जो बीच में रेखा देख पा रहे हैं इसे विद्या रेखा कहते हैं। नॉलेज बहुत अच्छा है आपके अंदर, इसीलिए दूसरों को गाइड, एडवाइस, सजेशन बहुत अच्छा दे पाने में भी आप यहाँ सक्षम रहेंगे। और सूर्य के ऊपर बात करें तो सूर्य का क्षेत्र भी यहाँ पर आपका विकसित ठीक है। अब इस सूर्य को देखेंगे आप तो आपको प्योरली फिश सिंबल दिखेगा, जबकि ये फिश सिंबल बिल्कुल भी नहीं है। दो इंडिपेंडेंट लक लाइन है, उसको काटने वाली दो अनदर लाइन है, और ये क्या करती है, ये कारक है पिता का, इसीलिए पिता से रिलेशन में अनबन, मतभेद, वैचारिक मतभेद, उतनी ज़्यादा कंफर्टेबिलिटी नहीं हो पाती है। कोई भी काम करते हैं तो उसका प्रॉपर रिजल्ट नहीं मिल पाता, नहीं तो कोई अच्छा भी काम किया किसी के लिए, बहुत ज़्यादा डिवोटेड भी रहे लाइफ में तो भी क्रेडिट नहीं मिल पाता है। इसीलिए इसीलिए ही अपने ही लोगों से धोखा, मिसगाइड या मिसयूज़ होने के चांसेस। और वो जो लोन की जो आपने बात की थी वो डेफिनेटली चुक जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। इसके स्ट्रॉन्ग साइन यही है कि यहाँ पर आपका सनलाइन स्ट्रांगली रिकमेंड हो रहा है, भले ही कट के जा रहा है तो भी उससे मतलब नहीं होता। सनलाइन अगर हाथ में है तो ऐसे जाता अपने खुद के मेहनत, हार्ड वर्क के बदौलत अपने सारे जो एक प्रकार से रिपू है उसको ख़त्म कर देने वाले रहते हैं। बस यही है कि जो क्रॉस का साइन हो गया तो ये ऑब्स्टिकल्स, ट्रबल आपको हर काम में ही देने लग गया। इसके अलावा देखा जाए मरकरी, तो मरकरी आपको वेल सेटल्ड है। एक से अत्यधिक रेखा बहुत अच्छे नॉलेज को यानी इंटेलिजेंसी को दर्शाता है, किस व्यक्ति से कैसे बात करना है, कैसे काम निकलवाना है, ये सारी जो नॉलेज है बहुत अच्छी देखने को मिलती है, जिसके कारण convincing skill, marketing skill, work management, work manipulation, ये सब के सब बहुत अच्छा होता है। और यही एकमात्र रीज़न है कि बिज़नेस में आपको सर्वाधिक लाभ मिलेगा। आप किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग बिजनेस कर सकते हैं, खासकर अपने मन के अकॉर्डिंगली ही करिएगा, क्योंकि आपका मून जो है वहाँ से आपकी फेट लाइन निकली है, इसीलिए आपका भाग्य आपके मन है, हॉबी, पैशन, इन सबको फॉलो करके ही भाग्य उन्नति होने वाला रहेगा। इसीलिए बिजनेस जि, जिस भी चीज़ में आपका मन लग जाए, फोकस अच्छा बन जाए, और जो काम आप बिल्कुल आधे रात में भी करने को तत्पर हो, डेफिनेटली उस चीज़ के रिगार्डिंग बिजनेस करना फ्रूटफुल रहेगा। फिलहाल तो अभी आपको थोड़ा पेशेंस रखना चाहिए, बिजनेस वगैरह के बारे में सोचना, प्लानिंग करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन अभी इंटर मत करिएगा। जब तक ये पूरा सेटल डाउन नहीं हो जाए तब तक कोई भी नया काम मत करिएगा, अदरवाइज़ और ज़्यादा स्ट्रेस बर्डन लाइफ में बढ़ सकता है। इसके अलावा देखा जाए तो हृदय रेखा यहाँ पर आपकी सीधे जाते हुए सैटर्न पर आकर के बायफोर्क हुआ। ये स्टार्टिंग लाइफ बहुत ज़्यादा टफ देता है, लेकिन जैसे जैसे उम्र बीतता है या किसी काम को लेकर के टाइम ड्यूरेशन होता है, वैसे वैसे ग्रोथ या सक्सेस फिर अच्छा देखने को मिलता है। अब देखा जाए तो ये प्योर प्रैक्टिकल और लॉजिकल पर्सनैलिटी को दर्शा रहा है, money minded type of personality को और central focus, career focus type of nature को दर्शा रहा है। परंतु ये जो ओवरलैप करके रेखा जुपिटर तक चल गई है, ये फिर अब आपको इमोशनल नेचर भी देगा। अब बस कन्फ्यूज़न इसमें ही रहेगा कि दिल की ज़्यादा सुने कि दिमाग की ज़्यादा सुने, बस इसी के अंतराल में मूड स्विंग का इशू भी, इमोशंस फीलिंग्स में फ्लक्चुएशंस भी होना स्टार्ट हो जाता है।
तो इसीलिए मेडिटेशन करना इस कंडीशन में ज़्यादा फ्रूटफुल और बेनिफिशियल देखने को मिलता है। और माइंड लाइन के विषय में जहाँ तक बात किया जाए तो माइंड लाइन का फ्लो भी एकदम स्ट्रेट यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जो एकदम मेंटेलिटी स्ट्रांग देता है। आपके पास नॉलेज की एक सिंगल पैसे की कमी नहीं है और आपका नॉलेज ऐसा है कि आप हाई पोस्ट अथॉरिटी पर भी जाने के लायक हैं। और ये इस प्रकार की माइंड लाइन बहुत स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ को भी दर्शाती है, मेंटल स्ट्रेंथ को, जिसके कारण तमाम तरह के प्रेशर या ट्रबल भी अपने लाइफ में भले से ही आ जाए, लेकिन बड़ी सरलता से उसको झेल पाने में सक्षम रहेंगे। और ऊपर से थर्ड फिंगर की लेंथ भी ज़्यादा थी तो आप रिस्क लेने से पीछे हटे ही नहीं, इसी इसी कारण से। तो यहाँ पर ये माइंड लाइन आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगा, जिसके कारण अर्निंग बहुत अच्छा आपको देने वाला रहेगा। डिसीजन बहुत अच्छे लेंगे क्योंकि मल्टीपल एक्सपीरियंसेस ये लाइफ में देता है और माइंड लाइन की स्ट्रेंथ अच्छी होने के कारण ही लाइफ में कभी भी हार नहीं मानेंगे। और ये सबसे बड़ी ताकत है जिसके कारण बड़े से बड़े ट्रबल या प्रॉब्लम से भी निकलेंगे और ये प्रॉब्लम जस्ट अभी within two to three years ख़त्म भी हो जाने वाला रहेगा तकरीबन eighty to ninety percent. Reason इसके पीछे सिर्फ इतना ही है क्योंकि माइंड लाइन प्रॉपर स्टेबल नहीं चल पा रहा है, उम्र तकरीबन ट्वेंटी सेवन की एज तक, क्योंकि यहाँ देख सकते हैं कि थोड़ा बिखर बिखर के रेखाएं चल रही हैं, इसीलिए मेंटल प्रेशर टेंशन ज़्यादा है। लेकिन उसके बाद देखा जाए तो माइंड लाइन भी स्टेबल है, मतलब प्रोमिनेंट वे से चल रहा है और फिर उसके बाद लाइफ लाइन का फ्लो भी मिडिल ऑफ द पाम बहुत स्ट्रांगली रिकमेंड हो रहा है। और डिवाइडेशन का फॉर्मेशन होना उम्र भी बढ़ाता है, सक्सेस भी लाइफ में बढ़ाता है, हेल्थ भी अच्छा देता है, ट्रैवलिंग का सौभाग्य भी बहुत बेहतरीन देने वाला रहता है। तो देश विदेश की यात्राएं, छोटी मोटी यात्राएं जीवन में निश्चित तौर पे देखने को मिलती है। और सेल्फ मेड लक लाइन भी जुड़ी हुई है फेट लाइन में। और ये जो उम्र है ये उम्र हो जाएगा थर्टी सिक्स का अप्रॉक्स। तो थर्टी सिक्स के आते एज तक आते आते तकरीबन जितने ड्रीम डिज़ायर एम्बिशन अभी आपकी लाइफ में वो तकरीबन सब कंप्लीट हो जाएंगे। और लाइफ पार्टनर का सपोर्ट भी कंपेरेटिवली बहुत अच्छा आपको लाइफ में देखने को मिलेगा। इसके अलावा देखा जाए आपके अंदरूनी मंगल विकसित ठीक है, थोड़ी यहाँ से रेखा निकल के जो माइंड लाइन या हार्ट लाइन तक जा रही है थोड़ा सा एग्रेसिव नेचर देता है, मांगलिक भी बनाता है, तो एक बार रिलेशन में ब्रेक भी ये करवा देता है। परंतु अभी क्या हो रहा है कि सारी की सारी रेखाएं कमज़ोर हो रही हैं, तो ये जो नेगेटिव पॉसिबिलिटीज़ है मंगल की, तो ये तो तकरीबन नहीं रहेगा। आउटर मास डेवलप ठीक है तो ये साहस, जुनून, हौसला, पराक्रम अच्छी देगा। शुक्र बहुत ज़्यादा ओवर डेवलप्ड है, ये थोड़ी कामुकता ज़्यादा देता है, लेकिन परफेक्ट लग्जरियस लाइफ को भी दर्शाता है, जिसके कारण एक से ज़्यादा गाड़ी, घर बार का सुख, अच्छा रहन सहन, खान पान, दिनचर्या, ऐशो आराम भरी ज़िंदगी देने वाला रहता है। क्योंकि शुक्र जब डेवलप्ड हो जाता है लॉट्स ऑफ डिज़ायर देता है, और आप जैसे जातक कभी भी अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग और लग्जरीज या रॉयल्टी से कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर पाते। यही एकमात्र रीज़न है कि लाइफ में कंटिन्यूस ग्रोथ या सक्सेस भी यहाँ देखने को मिलता है। यहाँ की जो हल्की हल्की सी आड़ी रेखा है ये थोड़ा अननेसेसरी वरीज को बढ़ा देती है, जो just over thinking, family pressure, trouble के कारण भी आता है। बाकी सीधी खड़ी रेखा आपको लाइफ में मल्टीपल्स अपॉर्चुनिटी देगी, इसीलिए उस अपॉर्चुनिटी का लुत्फ उठा लुत्फ उठाएं। और थोड़ा शुक्र जो है ये शौकीन किस्म का भी नेचर देगा, तो किसी भी प्रकार के गलत शौक संगत में रहने से बचें।
बाकी चंद्र का क्षेत्र यहाँ पर विकसित ठीक है, एक नेगेटिव साइन था, हालांकि ये एकदम धुंधला हो गया तो इसका तो प्रिडिक्शन नहीं निकलेगा। बाकी यस मरकरी लाइन फिलहाल डेवलप्ड हो रहा है, लेकिन अभी फुली कंप्लीट नहीं है, तो पैसा तो बिल्कुल भी हाथ में रुकेगा नहीं, चाहे कुछ भी कर लीजिए। इसलिए पैसा जैसी आए सबसे पहले उसका इन्वेस्टमेंट कर देना, उसको सेटल डाउन कर देना ही सबसे ज़्यादा सही रहेगा आपके लिए। एफडी या इन्वेस्टमेंट या कहीं ना कहीं सेटल कर देना ताकि वो बाद में वो पैसा रुके भी, उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन भी हो सके और कभी इसके रिगार्डिंग तकलीफ ना आए, क्योंकि जब मनी ट्रायंगल ऐसे ओपन हो जाता है तो बहुत बड़ा ये लीकेज को दर्शाता है। तो लाख कोशिशों के बावजूद भी पैसा नहीं टिक पाता है हथेली में। इसके अलावा देखा जाए आपके लेफ्ट पाम के विषय में तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि यहाँ पर आपका जो फेट लाइन है वो भी मून के एरिया से डिनोट हो रहा है और सेल्फ मेड लक है, इसीलिए ये भी लव मैरिज को ही मोस्ट प्रोबेबली इंडिकेट करता है। बस कंडीशन ये हो रही कि ये रेखा माइंड लाइन से क्रॉस नहीं हो रहा है, तो इसीलिए थोड़ा सा यहाँ पर ये चिंता में भी डालता है कि कुछ ना कुछ लव मैरिज में भी ट्रबल ना आ जाए, क्योंकि किसी भी रेखा का डेस्टिनी तक पहुँचना ज़रूरी है। तो इसीलिए आप फटाफट इसका remedy girdle of venus का स्टार्ट करिए ताकि आपका भाग्य भी इम्प्रूव हो सके और देखा जाए तो नाम, सम्मान, इज्जत, शोहरत भी समाज में अच्छा आपको देखने को मिले। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। कोई और अगर रह गया हो तो ज़रूर पूछें। तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।